वाहिगरुजी का खालसा वाहिगरुजी की फते तुसी वेख रहे हो कथा गुर्बानी विचार संगजी चेंदी एक मशूर कहावत है कि जेकर तुसी एक कंटे लई खुश होना चौन दे हो ता सौँ जाओ जेकर एक देन लई खुशी प्राप्त करना चौन दे हो ता मचियां फड़न चले जाओ जेकर एक साल लई खुशी प्राप्त करना चौन दे हो ता किसमत दे वारस बनो जेकर तुसी हमेशा ही खुश रहना चौन दे हो ता दूज्यां दी मदद करो खुशी दूजियां दी मदद करन विचों ही मिलेगी किसे दी मदद करना मनुख दा पैला करताव है अपने स्वार्थ शकायता गुसा आदी नू पासे राके किसे दे विगडे का मनू स्वार देना ही मदद करना है दुनिया दे कुल तरम मदद करनू ही तरहीज दिन्दे हन मदद करना अपनी होमे नू मारना मी हुंदा है व्यक्ती दे मन विच बनी ठोस होमे दी दिवार जो व्यक्ती नू अहंकारी बना दिन्दी है मदद करन्दे नाल छिन पार्दे विच टै टेरी हो जान्दी है मदद अहं कार्दी विनाशक है ए नेकी दा इकवशेश रूवी है जिते मदद कीती जावेगी उथे नेकी जनम लवेगी अते जिते नेकी होवेगी उथे बेशक मदद कीती जावेगी व्यक्ति आपनी खुदी मदद आप ही कर सकदा है अपने आपनू दुष्ट कर्मा तो बचाई रखना खुदी मदद करना हुंदा है एक आम काफी ओखा हुंदा है अते बहुतात अजे ही मदद करनतों असमरत हुंदी है व्यक्ति दा मन अनेका ही विकाराँ दे मगर दोरदा रही दा है कई व्यक्ति अपने आपे नू एना विकाराँ दे मगर लगन तो बचा लहीं दे हन अते कई एना विकाराँ दे नाल ही रोड जान देने बारी मदद जा दूसरें दी मदद करना नेकी दा कम हुंदा है ए सचाई ते चंग्याई दा प्रगटावा हुंदा है आदी कालतों ही मनुख नू दूसरें दी मदद करन दे लई उपदेश दिते जा रहे हन पर अधुनिक समेदे विच मनुख ने अपने आपनू अइना व्यस्थ बना लिया है के उसको अपने आप दी मदद करन दे लई ही समा नहीं बचया मनुख विच स्वार्थ लालच अहंकार इर्खा अधी अजहे अवगुन पैदा हो गए हन के उद दूजयां दी मदद करन तों करनी कतरोंदा रहींदा है अनेका ही लोडवन उस दे आसे पासे हुंदेहन पर मनुख वोना दी मदद करन लिब जाए पासावाट जानदा है व्यक्तिनू हो और दी मदद निश्काम हो के करनी चाहिदी है किसे दी मदद इस तरीके नार करो के एक हाथ नार मदद करो ते दूजये हाथ नूँ पता ही ना लगे के मदद कीती गई है मदद करके दिखावा करना हो मैनू उपजदा है निश्काम पावनार कीती गई मदद हो मैनू बिनास दी है मदद कदेवी लाल्च जा मतलब नहीं करनी चाहिए दी मदद कर दे समय यह नहीं सोचना चाहिए दा के जिस दी मैं मदद कर रहा हाँ इसने कदे मेरी मदद की तीसी जा करेगा एक जगदा दीवा बाकी हजारां बुझे हुए दीवया नुजगा सकता है पर इस नाल उस जगदे दीवे दा कुछ नुकसान नहीं हुँदा बलके उस दीवजा करके हजारां बुझे हुए दीवे जगजान दे हन जो होरना लखा दीवया नुजगा सकते हन मदद करन दे ले किस खास योगता जा आउदे दी जिरूरत नहीं हुँदी अते ना ही मदद केवल तांदे नार ही हुँदी है एहे शब्दा इशारें आदी द्वारा भी कीती जा सकती है किसे नुँ हलाशेरी देनी बहुत वड़ी मदद हुदी है गल्त काम करदे व्यक्ती नुँ सई मार्ग दखा देना भी मदद ही हुदी है किरोधित व्यक्ती नुँ शांत कारदेना रोंदेनु चपकरऊना पुखेनु रजाऊना सुत्तेनु जगऊना पटकेनु समझाऊना आदी मदद करंदे ही वक्रे वक्रे रूप हुदे हन एक वार कोई सादू शैर दी किसे गली विच्चों गुजर रहा सी ता एक व्यक्ती वेश्वा दे कोठे चे दाखिल होन ही लगा सी सादू ने मगरों अवाज मार के किहा क्यों चिकड़ विच्च छाल मारन लगया है आपा सवार ले सादू दी ऐनी ही गल कामी नु इनसान बना दिता मदद करंदा कोई वी चंगा जरिया हो सकता है मदद करंदे नाल मान निर्मल हो जानदा है मान वेच हीनता अते बराई खतम होन लग जानदी है मान वेच सरबात दा परा करंदी तांग उपजन लग जानदी है अते व्यक्ती सब तरह दे पेदपाव मिटा के होर नानो पाईवाल सम्झन लग जानदा है एक दूसरे दी मदद करन दे नाल पाई चारक सांज मजबूत हुंदी है अते नाल ही रिष्टियां दे वेच मजबूती हुंदी है अजोग के समय दे वेच हारेक नो दूसरे दी मदद दी जरूरत है एक हाथ नो दूसरे हाथ त्या सहारा हुंदा है एक अते एक मिलके ग्यारा बनग जाने हन, योग हुंदे हुएवी, लोड़ वांद दी, मदद ना करना हेवानियद दा रूप है मदद करन्दा सिद्धा सिद्धा फाइदा व्यक्ती नो खुद नो ही हुंदा है मदद करनाल व्यक्ती दी उदासी अटे निराशा दूर हुन्दी है अते ओ खेड़े विच भी आ जानदा है उस्ता मन शांत अते निरमल हो जानदा है अते उस्ती जिन्दगी खुशाल अते नरोई बाने जानदी है वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरु जी की फते जेकर तो अनुए है वीडियो संगजी पसान दाए ता इसनू शेर अते लाइक जरूर करेो अते होर नमिया वीडियोस दी अपडेट लई चैनल नू सबस्क्राइब कर लवो वाहि गुरु जी का खाल सा वाहि गुरु जी की फते